हेलो बच्चों कैसे हैं आप उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं आपकी कहानी दोस्त लेकर आई हूँ एक नई कहानी जिसका नाम है हम सब खास हैं कल हमारी क्लास में एक नई लड़की का अड्मिशन हुआ प्रिया का दिल पढ़ाई में बिलकुल नहीं लगता था सारा दिन वो खिड़की के बाहर ही देखती रहती थी नूर ने सोचा प्रिया कितनी प्यारी है मुझे इससे दोस्ती करनी चाहिए पता नहीं क्यों वो सबसे बात नहीं करती आज सुबह सुबह आते ही नूर ने आगे की सीट पर बैग रखा और प्रिया के आने का इंतजार करने लगी प्रिया के आते ही उसने हाथ मिलाया और उसे अपने बराबर में बैठा लिया अब रोज दोनों साथ बैठने लगे, साथ खाना खाने लगे मगर प्रिया का मन पढ़ाई में नहीं लगता था और उसे सभी विश्यों का काम न पूरा करने की वज़े से बहुत डाट पढ़ती थी आज स्कूल में ड्रॉइंग कॉंपेटिशन है सभी अपने अपने काम में लगे हुए थे नूर भी अपनी बनाई पेंटिंग में रंग भर रही थी अचानक उसकी नजर प्रिया की बनाई पेंटिंग पर पढ़ी इतनी सुन्दर पेंटिंग पेंटिंग कॉंपेटिशन में प्रिया को फर्स प्राइज मिला सब ने प्रिया की बहुत तारीफ की नूर ने भी कहा प्रिया क्या तुम मुझे भी इतनी सुन्दर पेंटिंग करना सिखाओगी प्रिया ने कहा क्यों नहीं अब नूर प्रिया को पढ़ाई में बहुत मदद करती और प्रिया नूर को नई-नई पेंटिंग बनाने में मदद करती हर बच्चे में कोई नो कोई हुनर जरूर होता है क्योंकि हम सब बहुत खास हैं हम जल्द ही मिलते हैं एक नई कहानी के साथ बाई बच्चों